हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे मूंगफली के बारे में। मूंगफली तो वैसे हम सबके घरों में हर किचन में होती है, लेकिन सर्दियों में मूंगफली के खाने का एक अलग ही अलग ही मज़ा होता है। लेकिन बात होती है यहाँ डायबिटीज़ वालों को, क्या डायबिटीज़ वालों को मूंगफली खाना चाहिए या नहीं, उनके सेहत के लिए अच्छा है या नहीं, आज हम इसी बारे में बात करेंगे। डायबिटीज़ के मरीज को ब्लड शुगर बढ़ने से कई बीमारियों का जोखिम अपने आप बढ़ने लगता है। डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो कि एक बार लग जाए तो उसके साथ ज़िंदगी भर रहना पड़ता है। लेकिन क्या है कि उस अपने खान पीन पे ध्यान देकर हम अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल में रख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए डाइट में कुछ फ्रूट्स का सेवन बेहद फ़ायदेमंद होता है। मूंगफली भी एक ऐसा ही फूड है जिसे सर्दियों का मेवा भी कहा जाता है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट और फाइबर से भरपूर मूंगफली बॉडी को एनर्जी देती है और इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग बनाती है। Potassium, copper, calcium, manganese, iron से भरपूर मूंगफली का सेवन करने से पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए मूंगफली का सेवन अच्छा होता है। डायबिटीज़ वाले क्या इसे हर लोग खा सकते हैं। मूंगफली वैसे तो क्या होता है, हर आदमी को मेवे नहीं मिल पाते, तो आम आदमी के लिए मूंगफली अच्छा है, वो अपनी डाइट में मूंगफली ज़रूर शामिल करें। तो आइए जानते हैं कि मूंगफली का सेवन कैसे डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। मूंगफली एक ऐसा फूड है जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, जो कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स इसका बहुत कम होता है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स सेब से भी कम है, इसलिए डायबिटीज़ के मरीज़ मूंगफली का सेवन कर सकते हैं। मूंगफली में प्रोटीन ज़्यादा और कार्बोहाइड्रेट कम है, इसकी वजह से डायबिटीज़ के मरीज़ इसका सेवन कर सकते हैं। लेकिन मूंगफली में फैट की मात्रा अधिक होती है, इसलिए डायबिटीज़ के मरीज़ को इसे इतना ही लेना चाहिए, ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। वैसे ज़्यादा कोई भी चीज़ हो हर आदमी के लिए नुकसानदायक ही होती है। वैसे हम आपको बता दें कि 100 ग्राम मूंगफली में 590 कैलोरी मौजूद होती है, जो डायबिटीज़ के मरीजों मरीज़ सीमित मात्रा में अगर मूंगफली का सेवन करें तो अच्छा है। वैसे जो लोग सुबह मूंगफली का सेवन करते हैं उनका ब्लड शुगर नॉर्मल रहता है। अगर मूंगफली का सेवन हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड के साथ किया जाए तो इंसुलिन स्पाइक भी कम होता है। तो ये थे कुछ मूंगफली के बारे में डायबिटीज़ वालों के लिए कुछ जानकारी। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।